तो हलो दोस्तों कैसे आप लोग आपका स्वागत है प्रजापती के एक नहीं और कमाल की वीडियो में तो सबसे पहले आप सभी लोगों का यार दिल से थैंक्यू हमारे दो मिलियन कंपलीट हो चुकी है आपके प्यार और सपोर्ट की वज़े से हमारा दो मिलियन का फैमली मेंबर कंपलीट हो चुका है तो अगें आप लोगा बहुत बहुत धन्यवाद इतना सपोर्ट और प्यार करने के लिए तो आते हैं आज की टॉपिक पर और हाँ अगर आप मुझे इस पेसल थैंक्यू बोलना चाहते हैं तो मुझे इस्टाप कर सकते हैं कमेंड कर सकते हैं और मेरे से बाते भी कर सकते हैं ठीक है तो आते हैं आज की टॉपिक पर दोस्तों के आप जाते हैं कि चीटिया लाइन म क्यों चलती है क्योंकि चीटिया जो हमेशा बेस्ट रहती है हमेशा चलते रहती है हमेशा काम करते रहती है लेकिन यह किसी को नहीं पता होगा आखिर चीटिया लाइं लगा के क्यों चलती है एक के पीछे क्यों चलती है तो आज मैं आपको यही बताने वाला हूं तो चलिए चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो लेकिन दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले माँ आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं प्लीज यह वीडियो को लाइक कर देना और आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना अगर आप हमारे वीडियो को एक लाइक तो हमें तोड़ा से मोटिवेशन मिलेगा और हम आगे भी आपके लिए इसी तरह की नएने वीडियो सर्च करके राएंगे तो चलिए सुरू करते हैं आज का यह वीडियो नमबर दो छोटी सी दिखने वाली चीटी अपने वजन से 20 गुना वजन उठा सकती है अगर यह सकती हमारे अंदर होती तो यार बहुत मज़ा आता और हां यार आप मुझे एक जीच कमेंट करके बताना आप अपने वजन से कितना गुना उठा पाते हैं कमेंट करके बतान दोस्तों यह एक फैक्ट बहुत ही कमाल का है और इस फैक्ट के बारे में सायद बहुत ही कम लोग जानते होंगे तुम आपको बता दू कि चीटियों के कान नहीं होते वह जमीन के कंपन से इस सोर का अनुबह करती है FACC-4, चीटिया समाजिक प्राड़ी होती हैं जो एक फेमली बना के रहती हैं और इस फेमली में एक क्वीन होता है और जिसके बाद मेल, चीटि और बहुत सारी फीमेल वर्कर चीटिया होती है FACC-5, रानी चीटि के बच्चो की संख्या लाखों में होती है फेक्ट नमर 6, रानी और मेल चीटी के पंक होते हैं जबकि वरकर चीटियों के पंक नहीं होते फेक्ट नमर 7, परिवाद में रहने वाली कुछ मेल चीटियों का काम क्वीन के साथ मिटिक करने तक ही सीमित होता है जिसके बाद वह बहुत ही ज़़ी मर जाती है फेक्ट नमर 8, रानी चीटी 30 साल से भी जाता समय तक जिन्दार रह सकती है फेक्ट नमर 9, रानी चीटी के मरने के बाद चीटियों की फैमली के लिए जिवित रहना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और यह लोग केवल कुछी महीनों तक जिवित रह पाते हैं फेक्ट नमर 10, चीटी के सरीर में फेफडा नहीं होता अब आप बोलेंगे आक्सीजन और कार्बन डाई आकसाइड कहां से आता जाता है तुम आपको बता दूँ आक्सीजन और कार्बन डाई आकसाइड के आवागमन के लिए चीटी के सरीर पर छोटे-छोटे छेद होते हैं फेक्ट नमर 11, चीटीया लाइन में क्यों चलती हैं? क्योंकि इनके लिडर दोरा फोरोमोर रसाइन छोड़ा जाता है जिसकी गंद सूनकर बाकी चीटीया उसके पीछे चली जाती हैं जिसके बाद एक लंबी लाइन बन जाती है तो फिला दोस्तो आज के वीडियो मस इतना ही उम्मिद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंदा ही होगी और आपको यह जानकारी कैसी लगी? कि आप चीटीयो के इस फैक्ट के बारे में जानते थे प्लीज आर कमेंट सेक्टर में कमेंट करके बताना और हाँ यह वीडियो को लाइक करना, सेर करना ताकि और लोग भी इसके बारे में जान पाएं और हाँ चैनल को सब्सक्राइब यरू करना क्योंकि आगे भी आपको इसी तरह की कमाल कमाल की वीडियो मिलने वाली आए आपने हमारे वीडियो को यहां तक देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद